दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि cloud architect कैसे बनते हैं। दोस्तों cloud architect की बात करें तो ये IT sector का एक जॉब होता है जिसमें आपको एक अच्छी खासी सैलरी मिलती है। दोस्तों अगर आप भी आगे चल के लाखों रुपए मंथली के अर्न करना चाहते हैं तो आप एक cloud architect बन सकते हैं, cloud architect के फील्ड में अपना कैरियर बना सकते हैं। लेकिन इस फील्ड में अपना कैरियर बनाने से पहले आपको इस फील्ड के बारे में पूरी नॉलेज होनी चाहिए। तो आज के इस वीडियो में आपको पूरी जानकारी देने वाले हैं कि क्लाउड इंजीनियरिंग क्या होता है, इसके साथ साथ cloud architect बनने के लिए आपके पास क्वालिफिकेशंस क्या होनी चाहिए, कौन सा स्किल्स होना चाहिए, कौन सा कोर्स करना होता है, कहाँ पे जॉब मिलेगी, सैलरी कितनी मिलेगी, सारी जानकारी इस वीडियो में देने वाले हैं। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिए। आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम बात कर लेते हैं कि cloud architect क्या होते हैं और इनका बेसिकली काम क्या होता है। दोस्तों cloud architect की बात करें तो IT sector का यह एक जॉब होता है जिसमें आपको मंथली के लगभग लाखों रुपये भी आप अर्न कर सकते हैं इस फील्ड में अपना कैरियर बना के। बेसिकली इसमें आपको क्लाउड जो भी सिस्टम्स होते हैं उस पर आपको रिसर्च करना होता है, सिक्योरिटी, साइबर सिक्योरिटी का नॉलेज होना चाहिए आपको। इसके साथ साथ आपको डाटा एनालिसिस, प्रोग्राम मैनेजमेंट के स्किल्स होनी चाहिए। अब आइए बात कर लेते हैं कि इस फील्ड में अगर आप करियर बनाना चाहते हैं तो उसके लिए आपके पास क्वालिफिकेशंस क्या होनी चाहिए। दोस्तों एक cloud architect के कोर्स को करने के लिए सबसे पहले आपका ट्वेल्थ पास होना चाहिए। ट्वेल्थ आपका पीसीएम यानी कि फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ सब्जेक्ट होना चाहिए और कम से कम पचास से साठ परसेंट मार्क आपका ट्वेल्थ में होना चाहिए। इसके साथ साथ आपके पास ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए। ग्रेजुएशन में आप आई IT sector में जो भी कोर्स होते हैं उन्हें कर सकते हैं या फिर आपका कंप्यूटर साइंस के फील्ड में आपका ग्रेजुएशन कंप्लीट होना चाहिए। दोस्तों आपको कंप्यूटर प्रोग्रामिंग के बारे में भी आपको अच्छा नॉलेज होना चाहिए। इसके साथ साथ आपके पास कुछ स्किल्स होनी चाहिए, आइए उनके बारे में बात कर लेते हैं। दोस्तों इसके साथ साथ आपको टेक्निकल स्किल्स के बारे में नॉलेज होनी चाहिए, साइबर सिक्योरिटी के बारे में नॉलेज होना चाहिए, डाटा जो भी इंटरप्रिटेशन होता है या फिर आपका डाटा एनालिसिस होता है उसके बारे में नॉलेज होना चाहिए। इसके साथ साथ प्रोजेक्ट मैनेजमेंट के बारे में आपका अच्छी नॉलेज होनी चाहिए, बिजनेस फाइनेंस के बारे में आपको नॉलेज होनी चाहिए। तो ये सारे स्किल्स भी आपको मांगा जाता है अगर आप एक cloud architect के कोर्स को करना चाहते हैं। अब बात करते हैं कि cloud architect के लिए कौन से मोस्ट इंपॉर्टेंट जो हैं कोर्स हैं जिन्हें आप कर सकते हैं। तो उसमें सबसे पहले नंबर पे आता है आपका सर्टिफिकेट क्लाउड सिक्योरिटी नॉलेज, दूसरा है आपका IBM security situational architect, इसके बाद आता है आपका HP expert one cloud architect, इसके बाद आता है आपका सर्टिफिकेट VMware cloud, इसके बाद EMC cloud architect या फिर क्लाउड, इसके बाद इंश्योरेंस, इसके बाद सर्विस सर्टिफिकेट, इसके बाद आता है नेक्स्ट आपका होता है Amazon AWS certificate, EMC, इसके बाद virtualization data centre of and cloud, इसके बाद गूगल क्लाउड सर्टिफिकेट। ये इंपॉर्टेंट कोर्स होते हैं। दोस्तों आप अगर आप एक क्लाउड इंजीनियर बनना चाहते हैं तो सबसे पहले अपना ट्वेल्थ पास कर ले। ट्वेल्थ आपका पीसीएम से होना चाहिए, पचास से साठ परसेंट मार्क होना चाहिए। इसके बाद आपको IT sector में अपना ग्रेजुएशन या फिर कंप्यूटर साइंस में अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट करना होता है। इसके बाद जो हमने कोर्स के बारे में बताया, जिन कोर्सों को आपको उस कोर्स को आपको करना होता है, उन कोर्सों को करने के बाद आपको किसी भी कंपनी में जॉब के लिए अप्लाई करना होता है cloud architect के लिए। इसके बाद वहाँ पे आसानी से आपका इंटरव्यू लिया जाता है और इंटरव्यू को अगर आप क्लियर कर लेते हैं तो आप एक cloud architect बन जाते हैं। तो ये पूरा प्रोसेस होता है cloud architect बनने का।
बात करते हैं इनके कौन से जॉब होते हैं जिनमें क्लाउड इंजीनियरिंग में, तो क्लाउड जो भी cloud architect जो भी कोर्स हमने आपको बताया उन कोर्सों को अगर आप कर लेते हैं तो आप एक cloud architect तो बन ही सकते हैं। इसके अलावा भी कई सारे करियर ऑप्शन होते हैं, जैसे कि आप एक क्लाउड कंसल्टेंट बन सकते हैं, क्लाउड सिस्टम इंजीनियर बन सकते हैं, क्लाउड सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटर बन सकते हैं, क्लाउड सॉफ्टवेयर इंजीनियर बन सकते हैं, क्लाउड नेटवर्क इंजीनियर बन सकते हैं, क्लाउड नेटवर्क आर्किटेक्ट बन सकते हैं, cloud architect बन ही सकते हैं, इसके साथ साथ क्लाउड बिजनेस एनालिसिस बन सकते हैं। तो कई सारे करियर ऑप्शन आपके पास निकल के आते हैं क्लाउड इंजीनियरिंग से रिलेटेड। अब बात करते हैं जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आप बहुत सारे स्टूडेंट जानना चाहते होंगे कि क्लाउड इंजीनियर की मंथली सैलरी कितनी होती है। इनकी सैलरी की बात करें तो स्टार्टिंग में आप पाँच से सात लाख रुपए प्रति ईयर आप आसानी से कमा सकते हैं और आगे चल के दस से बारह लाख रुपये आपके एक्सपीरियंस के बाद यहाँ पर मिलता है। यानी कि cloud architect बनने के बाद आप लाखों रुपये मंथली की कमा सकते हैं। दोस्तों I hope आज की जानकारी आपको अच्छी लगी होगी, आप समझ गए होंगे कि क्लाउड इंजीनियरिंग क्या होती है, cloud architect कैसे बनते हैं। दोस्तों I hope ये जानकारी आपको अच्छी लगी हुई। ऐसे वीडियो के लिए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर ले। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।